Hello guys, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? आज चलिए आपको बताते हैं एक बहुत ही खास मुंबई के एक पाव भाजी के बारे में, जिसके शॉप का नाम है sardar pav bhaji. यहाँ पे पाव भाजी खाने के लिए लंबी लाइनें लगती हैं और अपने बारी का इंतज़ार करना पड़ता है। अगर लोकेशन की बात करें तो आपको मुंबई सेंट्रल से अप्रॉक्स 400 से 500 मीटर पड़ेगा। तो आप चलिए अब चलते हैं, देखते हैं दुकान के अंदर और थोड़ा आपको व्यू दिखाते हैं। इस वक्त मेरे पीछे आप देखिए, ये sardar pav bhaji का दुकान है और लोग यहाँ पे अपने नंबर का इंतज़ार कर रहे हैं और हम भी चलेंगे और टेस्ट करेंगे और देखेंगे कि क्या ऐसी खासियत है इस पाव भाजी में और कितना फेमस है। तो चलिए वेट करते हैं और देखते हैं। चलिए तो देखते हैं कैसे तैयार होता है पाव भाजी। तो अभी फ़िलहाल ये आप सामने देख रहे हैं भाजी बन रहा है और भाजी काफ़ी क्वांटिटी में एक बार बनता है। एक साथ बड़े बड़े दो थाल आप देख रहे हैं और उसमें तैयार होता है भाजी। और एक चीज़ अगर आप गौर नहीं किए हों तो आप यहाँ देख सकते हैं कि एक साथ चार कलछुल को पकड़ के वो चला रहे हैं, जो और किसी के बस का नहीं है। तो काफ़ी टेस्टी बनाते हैं पाव भाजी और काफ़ी नाम है। तो आज आप पहुँचे हैं यहाँ पे और टेस्ट भी करेंगे। तो किचन एरिया देखना बहुत ज़रूरी होता है कि कैसे बन रहा है और क्या बन रहा है, तो आपको दिखा रहे हैं। और खासियत सबसे ज़्यादा ये है कि बटर काफ़ी इस्तेमाल करते हैं ये अपने पाव भाजी में और इसके कारण इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा होता है। तो देखिए बटर की क्वांटिटी। चलिए अब एक पार्सल पैक हो रहा है तो आपको दिखाते हैं कि पार्सल के कैसी क्वांटिटी होती है पार्सल में। तो जब ये बटर डालेंगे, ये इनके पार्सल का क्वांटिटी और बटर आप देख सकते हैं कि कितने अच्छे क्वांटिटी में, यानी लगता है 150 से 200 ग्राम बटर तो एक प्लेट में होगा ही होगा। और अब चलते हैं पाव की बारी है, तो पाव कैसे बटर में यूज होता है वो भी आप देखिए। ये प्योर अमूल का बटर है, कोई लोकल बटर इस्तेमाल नहीं करते हैं, पूरा प्योर अमूल का बटर। और इन्होंने तावा पे डाल दिया बटर और इतनी क्वांटिटी में बटर, अब पाव को पूरे डुबा देंगे इसमें, तो आप शिकायत आपको बटर का यहाँ पे बिल्कुल नहीं मिलने वाला है और खाएंगे तो आपको बिल्कुल मज़ा आ जाएगा। अगर आप मुंबई में हैं तो ज़रूर टेस्ट करें एक बार आके, और अगर मुंबई आए हैं तो भी एक बार आप ज़रूर टेस्ट करें। लोकेशन मैं आपको बता दिया, फिर एक बार बताता हूँ। आप Mumbai सेंट्रल उतरेंगे। Mumbai सेंट्रल से 400 से 500 मीटर की दूरी पे आप किसी से पूछेंगे कोई भी आपको बंदा बता देगा। बहुत ही फेमस शॉप है, तो आप एक बार ज़रूर विजिट करें। देख देख के मेरे मुंह में पानी सा आ गया है, तो चलिए मैं भी अब ऑर्डर करता हूं। और
चलिए हमने ऑर्डर कर दिया है और वेटिंग कर रहे हैं और देखते हैं कितने देर के बाद अपना नंबर आता है। और काफ़ी रश रहता है यहाँ पे।
थोड़े इंतज़ार के बाद मेरी ये प्लेट आ चुकी है पाव भाजी की, और काफ़ी टेस्टी और काफ़ी सुंदर लग रहा है देखने में भी, खाने में तो गजब टेस्टी होगा ही। और आप बटर देख सकते हैं, बटर की क्वांटिटी पूरे प्लेट में एक चॉप करके दिया गया है। और इसे खाने के लिए पहले मिक्स करना होगा बटर को पूरी तरह से भाजी में, और उसके बाद टेस्ट करेंगे। देख सकते हैं कितना भीड़ है रेस्टोरेंट में और टेबल कम है तो लोग वेट कर रहे हैं। और चलिए तो इसे मिक्स करते हैं अच्छे से भाजी को पूरे बटर के साथ, उसके बाद मज़ा लेते हैं। चलिए वीडियो में बने रहें और क्या बताएं, मुंह में पानी आ रहा है, जल्दी खाते हैं और आप देखते रहें आगे वीडियो को। गाइज मैंने तो पाव भाजी खा लिया, काफ़ी अमेजिंग और काफ़ी अच्छा टेस्ट था। और चलिए तो इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं किसी और ब्लॉग में। और हाँ, अगर आपने अभी तक मुझे instagram पे फॉलो नहीं किया है तो प्लीज़ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है और आप instagram पे फॉलो करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलें। चलिए तो फिर आप यहाँ से निकलते हैं और हाँ, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको ये वीडियो कैसा लगा।